कार अभिनंदन स्वागत एक बार फिर से आप सभी स्टुडेंस का डियर स्टुडेंस का रिस्पेक्टिट पैंद्स का तो जैसे कि आप सभी जानते हैं अनौस्मेंट की जा चुकी है कि आप सभी बच्चों को समर विकेशन का जो हॉलिडी वर्क है वो जो है दिया जा रहा ह है तो आप उमीद करूंगा कि आपके पास जो भी वर्क सेंट किया जा रहा है वीडियो को अच्छी तरह से सुने ध्यान से एक एक चीज को अबसर्व करें आपके पास स्टुडी मैधीरियल भी है तो उसकी भी हैल्प लीजिए जब आप मुच्वली अंडर्स्टैंग से क utz reciclum comport लूमा पाट काह् को व इसरामा ब्सकी सितल आर्क लक्षमन है तोई यहा और बाट सी canoe स्टूंग भार्ट से आपके अंड्यो था थार्ट विर आपके च्वाट इसे समयं प्तूंग और र degradation is I w ॉaupt लॉट लाट पॉरी ऑमीन फ्हरण eh छिछ फाल्स्व iN便 for stories fourth a master storyteller fifth the story of mad tusker sixth the story of a woman ghost seventh mahendra leaves the place means today we shall discuss about the last three points so now i am going to tell you about the translation english into hindi the next point here it is the story of mad tusker one day swara told mahendra the story of a mad tusker one day a tusker escaped from the timber yard it roamed here and there it roamed here and there it means elephant he is telling the story of an elephant it roamed here and there roamed means wicharna ghoomna and then the tusker reached the town to wu tusker johan nagar mein pahuncha people ran here and there in terrador se joh logo odh prothi wo yaha waha doh rhey thay after some time ko sameke baad the elephant entered a school ground a caliphant johan wo school ground mein usnei privesh kya where children were playing johan per bachy kheel rahe thay all the boys ran into the classroom sabhi bachy johan classroom and the elephant pulled out the football goal post and the elephant pulled out the football goal post and the elephant pulled out the football goal post and the elephant pulled out the football goal post and the elephant pulled out the football goal post and the elephant pulled out the football goal post और कोई भी जो है मदद करने में ऐस मार्थ था और इदर देख रहा था इस वरा सेट इसरवाने ने कहा दाट ही वोज स्टरिंग इन दा जुनियर कलास अफ दा टाइम उसमें वो छोटी कख्षा में पड़ता था उसने जो अध्यापक की एक छडी थी उसको ग्रैब किया लिया एंड केम टू दा एलिफेंट के पास गया उसने एलिफेंट के टो नेल के उपर मारा इट शिवड एंड फैल डाउट यह कामपा और गिर गया यह वेटरनरी डॉक्टर वोज कॉल्ड वेटरनरी डॉक्टर जो पशुची के सकता उसको बलाया गया था आफ्टर टो डेज दो दिनों के इपाग दा एलिफेंट महावत केम जो हाथी को चलाने वाला होता है जैसे गाड़ी को चलाने के लिए ड्रैवर बोला जाता है हाथी को गेने वाले को महावत बोला जाता है अफ्टर टो डेज दा एलिफेंट महावत केम और जो एलिफेंट का महावत था वो आया and took it away और ऑधी से ले गया इसवरा टोल्ड महिंद्रा इसवरा ने महिंद्रा को बताया that he made the elephant unconscious कि उसने किस तरह से elephant को अच्छीत कर दिया था using the Japanese art karate or jujutsu, jujutsu और Japanese की जो कला karate or jujutsu है उसको अपने free yoga में लाते हुए, इसवरा टोल्ड महिंद्रा that the entire factory area where he worked was once a burial ground, this is next point the story of a woman ghost, इसवरा ने महिंद्रा को बताया that the entire factory के पूरी factory वाला जोक्षेत्र था वियरी वर्कट जहां वो काम करता था once once a burial ground एक एक बार क्या था किसी जमाने के अंदर वो डेड़ बोडी को दफनाने का एक स्थानता ही सैट उसने का that the offense of God said night और रातरी में वहाँ पर भूत देखता था, sometime कभी कभी there appeared a horrible ghost of woman, महा ओरत का एक भ्यानक भूत प्रकट होता था, she held a furnace in her arms और वो अपनी बाजू में एक शिशु को लिये होती थी, यह कहानी सुनकर महेंद्रा शिवर महेंद्रा काम गया बट ही टोल इस अरामा उसने इस अरामा को बताया that there were no ghost in reality लेकिन वास्ते में कोई भूत नहीं होते थी from that time उस समय से महेंद्रा felt somewhat uneasy at night, रात को उसको बड़ी बेचेनी सी, ऐस विदा सी मैसूस हुई एक वन नाइट, एक रात महेंद्रा वह अवेकंड अवेकंड आप फ्रॉम स्लीप बाई मौन, एक क्राहट की आवाज के साथ वो नीन से जाख खड़ा हुआ दा मौन बिकेम लाउडर, और कराहट जो थी वो उची होती कि, लुपड आउट ओप ता विंडो विंडो से उसने बाहर देखा, इस वो डार्क क्लावडी फॉर्म ओफ अफ भूमन, एक बादल की आकलिती में औरत को देखा, नोट वेरी फार अवे फ्रॉम विंडो विंडो से जादा दूर नहीं थी, और वो अपने हाथों में जो है, उसने एक बंडल को लिया हुआ था, महिंडरा बेगें टो स्वेट विद फीर, डर के मारे उसे पसीनी आने लगए थे, महिंडरा लीव्स दाप प्लेस, उस थान को महिंडरा छोड़ता है, नेक्स्ट बार्निंग अगे उस सुबह इसावर और वोमन वो औरत के उस भूत की तरफ खिड़की से बाहर देख रहा था, महिंडरा वोज कोल्ड विद फीर, डर के मारे वो ठंडा पड़िया है, सुनेज, ही रीचड ओफिस जैसे वो ओफिस में पहुंचा, ही हैंडिड इन हीस पेपर्स फॉर ट्रांसफर फ्रॉम दैट प्लेस और उसने उस अस्थान से अपने इस्थान अंतरन के लिए उन कागजों को उन्हें थमा दिया, था, हैंडिट कर दिया था, तो ये इस सेकिंड पार्ट, आपकी इन्फरमिश्च के लिए बता दू, मैंने नाइफ फॉर्म के लैसन थ्री इस अवारांदा स्टोरी ट अज़ास और श्री आपकी आवार्थ और बार्ट लाँ आपकी टिल देन थैंकियो